हेलो फ्रेंड्स, बात करते हैं हम विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी के बारे में। आप देख रहे हैं गूगल मैप गूगल मैप में जैसे अभी जस्ट मैंने आपको बोर्ड पे बताया तो गूगल मैप पर अब हम देखते हैं कि इस नील नदी का जो उद्गम क्षेत्र वगैरह है वो कहाँ है और इससे संबंधित जो काफ़ी महत्वपूर्ण पिक्स हैं, फ़ोटो यानी वो भी मैं आपको शो करता हूँ। तो हम चलते हैं हम नील नदी के उद्गम स्थल पर। नील नदी के उद्गम स्थल पर हम देखते हैं तो सबसे पहले हमें नज़र आती है एक झील। एक झील आपको नज़र आ रही है और झील लेक विक्टोरिया। झील कौन सी अपनी? झील है लेक विक्टोरिया। और लेक विक्टोरिया की एक ख़ास बात है, हम पेन चूज कर लेते हैं पहले। लेक विक्टोरिया की एक ख़ास बात है कि जो ये लेक विक्टोरिया है ये इस अफ्रीका महाद्वीप की सबसे लंबी, सॉरी बड़ी झील है। झील लम, बड़ी झील है, ये ध्यान रखना। तो सबसे बड़ी झील है। अब किन देशों की सीमा पर अपन ने बात करी थी कि एक ट्रांस बाउंड्री लेक है, तो ये स्थित है युगांडा। ये देखो युगांडा, यहाँ पे कीनिया, युगांडा, कीनिया और ये तंजानिया। तंजानिया, युगांडा, कीनिया और तंजानिया की सीमा पर स्थित है। ये अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है। अब यहाँ से अफ्रीका महाद्वीप में यहाँ से एक नदी निकलती है, इस नदी को हम कहते हैं सफ़ेद नील, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो सफ़ेद नील का उद्गम होता है। अब सफ़ेद नील देखो किस तरह से निकलती है। तो सफ़ेद नील जो आप देख पा रहे हैं, सफ़ेद नील ये आपको दिख रहा होगा। ये जो पैटर्न है, मैं देखो बनाता हूँ इस पैटर्न को। इस पैटर्न को हम बनाते हैं, बिल्कुल बहुत इजी और खूबसूरत पैटर्न है ये। ये पैटर्न को हम कंटिन्यू चलाएं। पहले हम एक पेन चूज कर लेते हैं पहले शुरुआत के लिए। तो देखो ये हमारी आ, कौन सी झील थी, आ, कौन एक कलर चूज करने में, ये जो थी हमारी, ये तो है हमारी विक्टोरिया झील। अब विक्टोरिया झील से कई जल धाराओं में, विक्टोरिया झील से कई जल धाराओं में हमारी इस तंत्र का जन्म हो रहा है, जिसको हम नील नदी तंत्र कहते हैं। और नील नदी तंत्र फिर युगांडा होते हुए आगे बढ़ती है और उसके बाद ये आगे पहुंच गई है कहाँ पर, दक्षिण सूडान में। आपको ये जुबा दिख रहा है, जुबा, ये जो दक्षिण सूडान में ये जो जुबा है, जुबा इस नदी के किनारे यानी नील नदी के किनारे पर स्थित है। जुबा नील नदी के किनारे, ठीक है। हम थे यहाँ पे जुबा में, ये हमारा जुबा हो गया, ठीक है। जुबा जो है, ये जुबा क्या है, ये इस नील नदी के किनारे पर है। अब आगे बात करते हैं हम इस नदी पर। तो ये नदी देखो, ये जो कैचमेंट एरिया आपको नज़र आ रहा है, ये कैचमेंट एरिया हम इसको जूम कर सकते हैं। कैचमेंट एरिया, ये हमारी नदी का ही कैचमेंट एरिया है जो आपको ये नज़र आ रहा है। ये नदी का कैचमेंट एरिया है और ये जो नदी आपको दिख रही है, ये नदी कौन सी है? ये है हमारी सफ़ेद नील, ठीक है। अभी नज़र आया वाइट नील लिखा हुआ नज़र आ रहा है हमारा, तो ये है सफ़ेद नील, ठीक है। अभी हम इसको गूगल मैप को थ्री डी एंगल पर लेके आए हैं, ठीक है। तो अब ये जो हमारी नदी है, अब ये नदी आगे बढ़ती है तो दक्षिण सूडान में कंटिन्यू, एक बार इसको देखो, हम मार्क करते हैं इस नदी को कि किस तरह से ये हमारी नदी का उद्गम हुआ था। तो यहाँ ये दक्षिण सूडान में थी हमारी, यहाँ तक बही और उसके बाद ये सूडान में एंटर कर जाती है। सूडान में इसने एंटर किया और सूडान में ये कंटिन्यू बहती रहती है। सूडान में बहते बहते ये पहुँच जाती है मिस्र में। अब सूडान में एक स्थान आता है खारतूम, सूडान में एक स्थान आता है खारतूम, ठीक है। खारतूम, इस खारतूम नामक स्थान पर नज़र आया आपको खारतूम। ये खारतूम नामक जो स्थान है, इस खारतूम नामक स्थान पर हमारी जो नदी है यानी कि नील है, इस नील में एक अन्य नदी आकर विलीन होती है। नील में एक अन्य नदी आकर विलीन होती है और वो नदी जो है ये है वो हमारी नदी, ये आपको दिख रही है। ये जो नदी आ रही है, देखो मेरे जो हमारा जो पॉइंटर है उस पॉइंटर को देखो, ये एक नदी आ रही है। ये नदी कहाँ से आती है? ये नदी आती है हमारे इथोपिया से। ये नदी आती है इथोपिया से और ये जो नदी है जो इथोपिया से आ रही है, ये नदी खारतूम में देखो मैंने मार्क किया है, ये नदी है नीली नील, नीली नील, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो ये नीली नील आती है खारतूम, सॉरी खारतूम में मिल जाती है नील से। और अगर आप हम इसको जूम करते हैं तो ये साफ हमें गूगल जो मैप है ये दिखाने लग जाएगा कि ये ब्लू नील है हमारे पास, ठीक है। तो ये ब्लू नील नदी है। अभी ये देखो ब्लू नील दिखा दिया इसने, तो नेट थोड़ा स्लो है। तो ब्लू नील नदी है ये हमारी, और ये निकलती कहाँ से है ब्लू नील? ये ब्लू नील निकलती है ये इथोपिया में जो झील है टाना झील, इथोपिया में झी, झील है सॉरी टाना झील, उस टाना झील के निकट से इस नदी का उद्गम होता है। टाना झील के निकट से इस नदी का उद्गम होता है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। जब हम झील पढ़ेंगे तो हम झीलों के बारे में और जब हम जान पाएंगे तब हम और इसको अच्छे से पढ़ेंगे। तो टाना झील के निकट से इस नदी का उद्गम होता है, ठीक है। ये नदी मिल गई है हमारे इस खारतूम के निकट इस सफ़ेद नील में। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो कंटिन्यू देखो ये आगे बढ़ रही है, कंटिन्यू आपको नज़र आ रहा है, ये आगे बढ़ती जाती है, बढ़ती गई और मिस्र पहुंचती है।
ठीक है, मिस्र पहुँचती है। अब मिस्र में आपको क्या ये नज़र आ रही है हमारी झील, नासिर झील दिख रहा है। इसको हम थ्री डी इमेज में देखते हैं तो ये हमारी नासिर नासिर झील है यह हमारी, ठीक है। नासिर झील देखो साफ लिखा हुआ है, मैं फिर भी मार्क कर देता हूँ। मार्क, ये जो झील नज़र आ रही है ये हमारी कौन सी झील हो गई, नासिर। और नासिर झील कहाँ पड़ती है? नासिर झील पड़ती है मिस्र में। नासिर झील कहाँ है? मिस्र में है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है आपको। उसके बाद ये जो हमारी नदी है आगे बढ़ती है, असवान एक स्थान आएगा। देखो असवान, असवान जो स्थान है, इस असवान नामक स्थान पर ये एक हमारा बांध बना है इस नदी पर। ये कैचमेंट एरिया है बांध का, ये बांध दिख रहा है आपको, ठीक है। नील नदी पर ये बांध का कैचमेंट एरिया है, जो चू पूरा दिख रहा है, पेन का जो मैं मार्किंग कर रहा हूँ, कैचमेंट एरिया है असवान बांध का। और ये अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा बांध है। इसके बाद ये नदी आगे बढ़ती है और आगे बढ़ते हुए ये पूरे मिस्र में पहुँचती है। और मिस्र का जो पूर्वी प्रदेश और पश्चिमी प्रदेश है, यहाँ पर ये नदी क्या है, जानी जाती है अपनी कृषि कार्यों के लिए। और मिस्र के जो किसान हैं जो कि नील नदी के साथ रहते हैं, मिस्र के किसानों को हम एक नाम देते हैं और वो क्या नाम होता है, फेल्लाह। मिस्र के किसानों को हम क्या नाम देते हैं, फेल्लाह, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें आगे तो देखो ये तो है गल्फ ऑफ स्वेज भी मैं बता देता हूँ आपको। ये जो सागर नज़र आ रहा है ये वाला, ये सागर कौन सा है? ये सागर है हमारा जिसको हम नाम देते हैं रेड सागर, है ना, लाल सागर, रेड सी बोलना चाहिए था, लाल सागर है ये हमारा, लाल सागर हो गया, ठीक है। अब फिर और आगे चलते हैं और आगे बढ़ते हैं लाल सागर के पास। देखो ये है गल्फ ऑफ स्वेज और ये जो कैनाल सिस्टम दिख रहा है, ये जो कैनाल सिस्टम है ये हमारी स्वेज नहर है। देखो मैं आपको बहुत ही अच्छे से पूरा जूम करके इसको मैं नज़र करवा देता हूँ। ये हमारा स्वेज नहर है, ये जो दिख रही है आपको ये स्वेज नहर है, कंटिन्यू चल रही है। यहाँ पर स्वेज का स्थान हो गया। ये खूबसूरत सा पोर्ट तौफीक है, इधर देखो बंदरगाह है पोर्ट तौफीक, खूबसूरत सी इमेज है। हमारे पास इमेजेज भी काफ़ी हैं इसमें, बट बहुत ज़्यादा टाइम ख़राब हो जाएगा नील नदी में। और ये स्वेज नहर है, पोर्ट तौफीक है, कंटिन्यू स्वेज नहर चल रही है, पोर्ट सईद को काटा हुआ है। और यहाँ आके ये देखो अब हमारी जो स्वेज नहर है, इस स्वेज नहर को आगे जोड़ दिया गया है, कहाँ से, इस भूमध्य सागर से, है ना, ये ध्यान रखना है। कंटिन्यू आगे चलते हुए यहाँ भूमध्य सागर से देखो ये पूरी स्वेज नहर चलती गई, चलती गई, ये स्वेज नहर है कंटिन्यू आगे बढ़ रही है, बढ़ रही है स्वेज नहर। और यहाँ पर बंदरगाह आ गया स्वेज नहर में। ये बंदरगाह जो है, इस बंदरगाह को हम क्या कहते हैं, पोर्ट सईद बंदरगाह। ये पोर्ट सईद बंदरगाह है पूरा सिस्टम। अब यहाँ पे ये आके बात कर रहे थे हम, बात कर रहे थे हम इस स्वेज नहर पर। हमने पोर्ट सईद को देखा, स्वेज नहर को देखा। अब हम आ जाते हैं हमारे इस नील नदी पर। एक बार फिर से हमने नील नदी को पहले जान लिया और उसके बाद हमने स्वेज कैनाल को भी देखा। अब ये है हमारी नील नदी और नील नदी का डेल्टा क्या आपको नज़र आ रहा है? नील नदी का डेल्टा, नील नदी का डेल्टा, बिल्कुल नील नदी का जो डेल्टा है, इस नील नदी के डेल्टा का जो अध्ययन है वो अध्ययन करने वाले कौन थे? नील नदी के डेल्टा का अध्ययन करने वाले थे, ये नील नदी का डेल्टा है और नील नदी के डेल्टा का अध्ययन करने वाले थे हेरोडोटस, हेरोडोटस। हम बात कर रहे थे, एक बार हम देख लेते हैं इस डेल्टा को। ये हमारा डेल्टा है। इस डेल्टा का, इस डेल्टा को पहली बार जो बताने वाले थे, डेल्टा के बारे में पहली बार जो बताने वाले थे वो कौन थे? मैं शायद नाम बता चुका था आपको, हेरोडोटस, हेरोडोटस, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। ओके, तो ये हमारी नील नदी हो जाती है और नील नदी पर काफ़ी जो विशेष था, हमने जितना भी बातें थी सभी प्रकार की झीलों को जाना। अब कुछ इमेजेस हैं, अगर आप देखना चाहें तो आप कंटिन्यू देख सकते हैं। नील नदी की से संबंधित कुछ इमेजेस हैं, हम उन्हीं की बात करते हैं। नील नदी पर देखो, नासिर झील के बारे में आए तो ये हमारी नासिर झील है।